दोस्तो स्वागत है एक नई कहानी में। दोस्तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। पुलिस का फर्जिवादधा बाहर तबाया जब हिरासत में लिए गए एक आरोपी राजेंद्र ने दूसरे आरोपी सूरज का कतल कर दिया। उसके सामने नहीं हुआ। CBI का मानना है कि रेप की जाँच करने वाले पुलिस की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, SIT में बढधा जोल है। राजेंद्र के हाथों सूरज की हत्या के बाद, CBI ने SIT में शामिल आठ पुलिस वालों को गिरफतार कर लिया है। इसमें SIT का नेत्रित्व कर रहे जहूर जैदी और DSP मनोज कुमार जोशी भी शामिल हैं। क्या है पूरी कहानी? शिमला के पास ही एक तहसील है कोटखाई। इस तहसील के ही एक गाव में रहने वाली 14 साल की गुद्धिया बदला हुआ नाम अपने भाई के साथ स्कूल गई थी। तारिक थी 4 जुलाई। स्कूल सरकारी था और अंडर 14 की खेल प्रतियोगिताओं के मैदान बना हुआ था। उस दिन खास परहाई नहीं होनी थी। गुद्धिया स्कूल से घर लोटने लगी थी। उसने जल्दी घर पहुँचने के लिए जंगल का रास्ता लिया। उसने अपनी नैतिक शिक्षा की किताब के भीतर पिता की एक सलाह को तह करके रखा हुआ था। जंगल में चलते हुए हर आहट पर कान देना, जंगली जानवरों से सावधान रहना, गुद्धिया को पिता ये बताना भूल गए थे कि सभ्यसा दिखने वाला इंसान कई बार जंगल में रहने वाले जानवरों से ज्यादा वहशी होता है। गुद्धिया को जानवर नहीं, इंसानों ने दबोच लिया, पीछे से आ रही एक गाढधी से उसने लिफ्ट लेने की भूल कर दी, हालांकि वो गाढधी के ड्राइवर राजेंद्र को जानती थी, कुछ दूर जाकर गाढधी रोग दी गई, गुद्धिया को गाढधी स मामला दर्ज करवा दिया गया, शिमला में प्रदर्शन कर रहे लोग दो दिन तक पुलिस और परिजन गुद्धिया की तलाश में लगे रहे, गुद्धिया के मामा गुद्धिया की खोज के लिए दांदी के जंगल की खाक छान रहे थे, सबसे पहले उन्होंने और लाश को कीड़े लग चुके थे। आसपास के लोग भी मौके पर पहुँच गए और इस क्षत विक्षत लाश की फोटो लेने लगे। बाद में ये फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। आरोपियों ने पुलिस पूछताच में जो ब्योरा पेश किया गया वो हिला देने वाला है। आरोपियों ने बताया कि इस खौफनाक गैंग रेप से गुजरने के बाद गुद्धिया काफी देर तक अपनी जान की भीख मांगती रही। उसने कहा था कि वो जिन्दा रहना चाहती है। लेकिन आरोपियों ने उसकी एक ना सुनी और उसका गला घोट पुलिस ने इस बार भी एक्षन करने में देरी कर दी। इस बीच गुद्धिया की क्षत विक्षत लाश की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी और लोगों का गुस्सा फूट पढधा। शिमला से शुरू हुए प्रदर्शन ने जल्द ही पूरे पहद्धी क वो अपनी गिरफ्त में ले लिया। प्रदर्शन चल ही रहे थे। इस बीच मुख्यमंत्री के आधिकारिक फेस्बुक एकाउंट से ग्यारह तारीख की राध चार आरोपियों की फोटो पोस्ट की गई। पोस्ट में लिख गया कि शिमला गैंगरेप के मामले में आरोपि क्यों लगे इस बीच दस तारीख को मामले की जाँच एसाइटी के हवाले कर दी गई। हत्या के नौ दिन बाद 13 जुलाई को पुलिस ने 6 आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने इसे बड़ ही काम्याबी बताया लेकिन ये वो मौका था जहां जाँच संदेह के द नाह लोगों की बली ले रही है। पकटदाध हे गए 6 आरोपी थे। राजेंद्र सिंह, उर्फराजू, सुभाश बिष्ट, दीपक, सूरज सिंह, लोगजन और आशीश। लेकिन पुलिस की तफ्तीश कई सवाल छोधा द्याच जाती है। मसलन वेन अगर गुद्धिया क पुलिस की मौत 4 जुलाई को हुई थी, तो उसकी लाश पूरे दो दिन तक जंगली जानवरों से कैसे बची रही। पुलिस का कहना है कि गुद्धिया की लाश के पास से उसके कप डिड़धे बरामत किये गए हैं। पांच तारीख को उस इलाके में भयंकर बारिश हुई एसे में कपद्धे मौका ए वार्दाट शुचाश पूरे बरामत किये गए हैं।